हुआ है कैसे हुआ आप लोग आज हम प्रोस्पेक्टिस का चैप्टर खदम करने जा रहे हैं कंपनी लौ में यह सेकिंड पार्ट होने वाला है फिर्स पार्ट और लेडी अप्लोड हो चुका है आप जाके देख सकते हैं आपको वीडियो के लिए भटकने की जुरूत नहीं है जस्ट सर्च करना की ओफ कॉमर्स यूट्यूब पे जो फर्स चैनल आएगा वहां पर जाके आप प्लेइलिस्ट में जाओगे तो आपको सभी वीडियो और में मिल जाएंगी और गाइस इस वीडियो के आनवर्स हम यह भी स्टार्ट कर रहे हैं कि डिस्क्रिप्शन में हम लिंक देना स्टार्ट कर दें प्लेइलिस्ट का जिससे आपका जो टाइम होगा वह काफी बच जाएगा तो गाइस यहीति कुछ इंफॉर्मिशन सो आप देख लेते हैं कि अब हमको इस सेप्टर में बचा क्या है पढ़ने के लिए गाइस एक्जाम में आपको पहले ब तो गाइस फर्स्ट कोशन से स्टार्ट करते हैं अब कोशन की फ्रेमिंग की सिसाब से होगी वो आप समझो सबसे पहले हम बताएंगे चाहे कोशन उसमें से कोई भी आ जाए मतलब की चाहे फर्स्ट कोशन यह आ जाए चाहे वो आपसे रेमेडिस के बारे में पूछ ले त तो देखो उसमें पूचा क्या है, किसके बारे में पूचा है, मालनों अगर किसी चीज के characteristics पूचे हैं, तो उस चीज को भी पहले बताओ, उसके बाद उसके characteristics बताओ, सेम यह हम यहाँ पे करेंगे, पहले हम misleading prospectus का मतलब बताओंगे, उसके बाद हम बताओंगे, कौन libel है, क्या remedies है और सब कुछ, ठीक है गाईज, तो गाईज अब हम देख लेते हैं, misleading prospectus होते क्या है, उससे पहले हम समझेंगे, कि prospectus में actually होता क्या है, prospectus constitutes, मतलब कि उसमें होत है, तो इसमें basis होते हैं, मतलब कि किस price पे बेचा जाएगा, कितने shares खरीदे जा रहे हैं, वो सब, और जो भी हमारी information है, वो सारी prospectus में होती है, material fact उसमें होते हैं, और guys, company की duty होती है, कि वो material fact जो है, disclose करें, किसमें prospectus में, और यहाँ पे material का क्या मतलब होता है, material का मतलब ह है, which can influence the decision of a prospective investor, मतलब कि एक investor का जो decision influence कर सके, ऐसा fact, उसको हम material fact कहेंगे, और guys, not disclose any fact which is not true, तो guys, यह भी होता है, कि company कुछ ऐसी चीज़े भी नहीं दिखा सकती है, जो true नहीं है, as a fact, मतलब कि कुछ ऐसी गल्द चीज़े भी उसको अपने prospectus में नहीं दिखानी होती है, तो पहले point में तो बस हम पहले paragraph में बताएंगे कि prospectus में क्या-क्या होता है, company को क्या दिखाना चाहिए, material fact, company को क्या नहीं दिखाना चाहिए, जो ऐसे fact जो true नहीं है, उसके बाद, second point में बताएंगे material fact को हम omit कर देंगे, मतलब कि हम भूल जाएंगे लिखना, तो वो भी एक तरीके से हमारा misleading prospectus माना जाएगा, एक shareholder, after believing on misleading prospectus, buy some share, then he get the remedies against company, मतलब कि अगर एक बंदा, एक shareholder, shares खरीद लेता है, after believing on mis prospectus, मतलब कि जो misleading prospectus होते हैं, उस पे believe करने के बाद, ये काफी important है, उस पे believe करने के बाद और कहीं तरीके से नहीं, उसके बाद उस person को remedies मिल जाती ह हैं, third point में लिखेंगे, misleading means, अब यहाँ पे हम actual meaning समझाएंगे misleading का, misleading means, mis representation of material fact, मतलब कि गल तरीके से दिखाना material fact को, और यहाँ पे mis representation में not disclosure भी आ जाएगा, मतलब कि या तो ना दिखाना, या फिर कुछ भड़ा चला के दिखाना material fact का, वो हमारा misleading माना जाएगा, लेकिन अ हम opinion को mis representation कर रहें, तो हम आफ कर सकते हैं, sir इसका example देना, अगर हम law का mis representation कर रहे हैं तो, देखो इसका example है, अगर हम लिखते हैं prospectus में, कि share will be issued at discount, अब company law में साफ साफ लिखा हुआ है कि discount पे share कभी issue हो ही नहीं सकते हैं, so अगर company ऐसे prospect लिखके बेज़ती है, तो वो एक fact का disclosure गलत नहीं कर रही है, वो एक law, जो law बना हुआ है, उसका mis representation कर रही है, और उसकी information, उसकी knowledge एक shareholder को होनी चाहिए, तो वहाँ पे उस case में उसको remedies नहीं मिलेंगी, और opinion, मतलब कि एक director बोल देता है, एक person से, कि हमारी company, अगले एक साल के बाद dividend बाटना start कर देगी, लेकिन company अगले दो से तीन साल तक dividend नहीं दे पाती है, तो उस case में भी remedies नहीं मिलेंगी, because एक जो director है, उसका एक opinion है, वो यह नहीं कहा रहा है कि यहीं होगा, ठीक है, उसने यह कहके नहीं बेचा कि भाई, आप खरीद लोगे तो आपको एक साल के बाद dividend मिलेगा, वो कहा रहा है कि यह guys हमको ऐसे लिखना है, first of all हमको बताना है कि prospect का मतलब क्या होता है, फिर हम बताएंगे कि material fact हम omit नहीं कर सकते हैं, उसमें एक example दे देंगे, यह वाला कि remedies कम मिल जाएंगी, third point में हम मतलब बता देंगे कि misleading का मतलब होता है, misrepresentation of material fact and not of law or opinion, और guys अब हम देख लेते हैं अब यह तक हमारा cover क्या हुआ है, अब ही तक बस हमारा misstatement cover हो गया है, और guys who are libel and what extent, what extent तो हमारा cover कहाँ पे होगा, remedies में, और who are libel, मतलब कि कौन libel है, यह भी हमारा कहाँ पे cover होगा, remedies में, तो बहुम को देखना क्या है, remedies देखनी है, बस, तो उसके बद हमारा cover हो प्रोस्पेक्टर में वो उसको समझाए, ठीक है, अब जो अब हम remedies समझेंगे, उसी में हमारा libel कौन है, और किस हद तक libel है, वो हमारा cover हो जाएगा, तो जल्दी समझ भी आ जाएगा, और अब जब पढ़ोगे तो आपको थोड़ी problem भी नहीं होगी, so guys, अब हम misleading prospectus का meaning द एक तरीके से remedies को बोल सकते हो क्या क्या हम action ले सकते हैं company के खिलाफ और क्या क्या action ले सकते हैं directors के खिलाफ, अब सबसे पहले हम पॉइंट को देखेंगे, remedies against the company, company के खिलाफ क्या क्या हमारे पास remedies है, तो सबसे पहले इसको भी दो पार्ट में बाटा गया है, ठीक है, कौन- तो टेक और accept shares, और second है, damage for, damage for fraud and misstatement or concealment, अब first point को हम पढ़ते हैं, अब यह जो हमारे recession वाला point कमाना जाएगा, for this, shareholder has to seek the remedy within a reasonable time and has surrendered the share to the company, मतलब कि इस remedy के लिए, जो shareholder को अपने shares surrender करने पढ़ेंगे, surrender मतलब कि दिवापिस देने पढ़ेंगे, साथ के साथ उसे एक reasonable time में company को बताना पढ़ेगा, कि यह हमें इसाथ गलत हुआ है, और मैं action लेने जा रहा हूँ, this condition must satisfy, मतलब कि चार condition satisfy होनी चाहिए, जब वो यह remedies ले पाएगा, कौन-कौन सी, सबसे पहले prospect, जो हमारे prospectus हैं, वो एकदम जैसे provision थी वैसे issue हूए हूँ, second prospectus contain a mystery presentation, उसमें एक mystery presentation हो, of course, अभी तो हमें ऐसा कर रहे हैं, और third industry presentation was material and related to such fact, मतलब कि जो mystery presentation तो थी, साथ के साथ वो material भी थी, ठीक है, और fourth point के हमारा subscriber actually relied upon the statement, simple 4 point है अब इसे आप देखोगे नहीं तो भी बोल दोगे, जो prospectus issue हूए हैं, वो according to law issue हूए हूँ, जो हमारे prospectus, हमारे issue हूए हैं, वो उसमें miss representation थी, third point में miss representation थी, तो वो material थी, और जो हमारा fourth point है, कि हमने जो share खरीदे हैं, वो prospectus पे belief करके ही खरीदे हैं, वो मैंने आपको पहले ही बता दिया था, ठीक है, so, यह हमारे point हो जाएंगे, अब, किस-किस case में हमको यह right नहीं मिलेगा, मतलब कि जब हम यह right है क्या हमारा, कि हम अपने जो पैसा वापिस ले सकते हैं, company से मतलब कि अपने share दे दे और पैसा वापिस ले यह चार cases होंगे, तब हम का ऐसा कर सकते हैं, लेकिन अगर यह 4 cases नीचे वाले हो गए, तो हम ऐसी remedies नहीं ले पाएंगे, कौन-कौन से, if the authority does not start the proceeding with a reasonable time, मतलब कि एक reasonable time में हमने नहीं किया, मतलब कि हमने पूरा विचार विमर्स कर रहे थे, उसके बाद भी नहीं किया, काफी time के बाद हमको लगा कि अब ऐसा कर दे हैं कि हमने, dividend भी ले लिया, उसकी जो आनिंग से जो भी फायद है, benefit है, लेते गए, उसके बाद में कहते हैं कि भाई, अब में नहीं चाहिए, यह हमारे सा दोखा हुआ था, मिस्टी परिंदेशन, material fact कि थी, prospectus में, और हमको अभी पता लगा, तो ऐसा नहीं माना जाएगा हमको एक तरह से reasonable time में करना है और इसको कोई benefit नहीं ले लेना है, third point, liquidation में हो गई है, अगर company की, तो भी हम ऐसा कुछ remedies नहीं ले पाएंगे, और fourth point is, if he is a man of such experience, that is not likely to mislead by misstatement, इसका मतलब क्या है, कि इसको हम यहाँ पर समझते हैं, कोई बात नहीं खराब हो जान दो, एक person था, यह बहुत बड़ा investor था, बहुत बड़ा, और यह daily basis पर trading करता था, अब यह अगर कोई misleading है, कुछ ऐसा, कुछ material fact की misleading है, जो की देखती पता लग जाएगी, एक अच्छा investor होगा तो, तो उस case में करेंगे, क्या, इस बंदे को, एको नहीं देंगे, इसको एको remedy नहीं what happened, focus क्यों नहीं कर रहा है, हाँ, एक हो, हम remedy नहीं देंगे, क्यों, क्योंकि इसको तो पता है ना, भाई, कि क्या क्या होता है, कैसे सब होता है, एक normal person होगा, उसको remedy दे सकते हैं, लेकर एक expert को, हम remedies नहीं दे सकते हैं, because अगर कुछ misleading है, तो उसे पहले से पता होगा, तो एक तरीके से, इनका मतलब कि एक genuine बंदा होना चाहिए, genuine कैसे पता लगेगा, एक reasonable time में कर दे, साथ के साथ, वो हमारा FM ना करें, मतलब कि benefit ना ले ले, third point क्या है, liquidation में अगर company चली जाती है, तो भाई हम ऐसी remedy नहीं दे पाएंगी, company पैसा वापिस नहीं करेगी, और fourth is, such experience, और उसको ऐसा experience होगा, कि भाई वो एक highly profile investor है, तो उस case में मुसको ऐसी remedy नहीं देंगे, तो यह तो हमारा first point cover हो गया, ठीक है, किसके खिलाफ, company के खिलाफ, second point, any such person induced by such statement or omission is also entitled to show the company for damage, मतलब कि अगर उस बंदे को एक तो share के पैसे वापिस मिलने, first point में, second point में बता रहे हैं, अगर उससे कुछ damage हो गया, मतलब कि उस वक्त पे, उसके पास दो option थे खरीदने के, company एक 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 खरीद लिए और इसमें mystery presentation थी, और company भी में नहीं थी, अब क्या हुआ, उसको loss हुआ, क्योंकि अब यहाँ पे क्या हो रहा, company BK share, 100 रुपे जादा से बिकरे हैं market में, और उस वक्त 100 रुपे कम से बिकरे थे, तो अगर इचाता तो BK खरीद लेता है, और अभी इसको 100 रुपे का per share का benefit हो चुका होता, समझे बात को, तो अगर कुछ ऐसा damage होता है न उसे, वो भी company से ले सकता है, shoe कर सकता है company को damage के लिए, for this, he has to first, सबसे पहले उसे जो contract हुआ है, वो उसे पहले निकालना पड़ेगा, उसे मतलब की हटाना पड़ेगा, and give up or surrender his share, मतलब की अपने shares भी देने पड़ेंगे, ऐसा कभी नहीं होगा की वो shares भी ले ले और damage भी अपना ले ले, मतलब की shares भी अपने पास रखे और damage भी ले ले, ऐसा कभी नहीं होगा, इसमें नीचे लाइन में लिखा हुआ, analogy of a share cannot claim damage, also side-by-side retain his shares, ठीक है, अब उसको दो condition fulfill करनी पड़ेंगी, that the misstatement were made fraudently, मतलब की दोके बाजी से misstatement हुई है, और second, that he has actually been deceived, मतलब की वह हकीकत में उसमें जो प्रोस्पेक्टर को देख के खरीदा और उसको इसा दोका हुआ है, ठीक है, तो यह दो point हमारे किसमें होते हैं company के खलाब, अब हमको देखना क्या है, remedies against directors, promoter and experts, उसको next page पे देख लेते हैं, अगर इसे बोला जाता है, जो damage लिए जाते हैं, यह सिधे company से नहीं लिए जाते हैं, कि सारे damage लिए जाएंगे director से, ठीक है, बस बोल दिया गए कि हम company से भी ले सकते हैं, लेकिन actual में जो director involved होते हैं वो हमसे director से लिए जाते हैं, company नहीं देती है, और गाइज, अब एक बर हम question देख लेते हैं, हमारा हुआ लाइबल यहां पर question है हमारा हुआ लाइबल सो लाइबल तो company भी डारेक्टर भी है यह हमारा पॉइंट कवर हो गया और किस हद तक लाइबल हमने देख लिया कि एक तो भाई damage भी भलने पड़ सकते हैं, साथ के साथ जो भी हमारे damages हुएं, मतलब कि जो हमारे shares इसके पैसे एक्चुल वह भी हमको वाफिस करें पड़ेंगे तो remedies में मारे दोनों पॉइंट कवर हो जाते हैं आप यह लिखके आऊगे तो तो आपका गलत नहीं करेगा सो अब हम सेकेंड देख लेते हैं वह हमारा remedies अगेंस डिरेक्टर पर मोटर एंड एक्सपर्ट सो ग सब्सक्राइब करते हैं पब्लिक में इंट्रेस्ट जानने के लिए कि हमारे शेयर कितने लोग खरीदना चाहती हम कितने पर इशू करेंगे तो हमारे बिख जाएंगे और कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी ठीक है तो उसके लिए प्रोस्पेक्टर से इस्यू करते हैं यहा सब्सक्राइब करने चाहिए इसकी प्रोवीजन क्या है कि कंपनी इशू कर सकती है रेडियरिंग प्रोस्पेक्ट वहीं लिखा हुआ है सेकंड पॉइंट है जो हमारी ओपनिंग होगी सब्सक्रिप्शन लिस्ट की उससे तीन दिन पहले हमको रेजिस्टरा के साथ फाइल कुछ misleading बातें बताई हैं मतलब कि share capital ज्यादा दिखा दी कंपनी की तो उसकेस में जो सेम होगी जैसे हमारी नॉर्मल प्रोस्पेक्टर में होती है कौन-कौन सी वही कंपनी के खिलाफ ठीक है साथ की साथ हमारी शेरोल्डर के खिलाफ जो भी हमारी सब कुछ criminal liability civil liability सब कुछ वही बानी जाएगी ठीक है और फॉर्ट पॉइंट है कि जब हमारा सब कुछ ready hearing prospectus हो गया उसके अधा हमने प्रोस्पेक्टेश इशू किया तो दोनों के बीच में जो भी changes हुआ company की share capital में company की fixed assets में जो भी major changes हुए उन सब को प्रोस्पेक्टेश में बताया जाएगा और तो company जिससे प्राइस पर शेयर करना इशू करना चारिए वो बताया जाएगा जितने शेयर इशू करना चारिए वह बताया जाएगा और उसको फाइल कर दिया जाएगा रिष्ट रेइस्टरा के साथ ठीक है तो यही चार पॉइंट थे प्रोविजन के और एक मीनिंग बत कुछ तattiम के बाद 2-3 महींने बाद फिर शेर इस्यू करना चाहलिए है तो उसे प्रोस् पेख्यडे शीव करने होंगे फिर दो-तीन महीने के बाद फिर करना चाहली मुझे से जमी प्रियू करने होगे तो उसके इसमें होता क्या है हमारे एक शिल्फ सकते हैं मतलब कि ऐसे जो एक बार श्यू कर दिये जाएं और होता क्या है उनके बेसिस पे हम अगले एक सल कोई भी शेर करेंगे तो अश्यू करने जोंवर्वफ नहीं है तो से चैंज यह हैंatta क्या क्या देगा हमें होती है वह हम इस्यू कर देंगे नॉर्मल उसमें इतना खर्चा नहीं होता है और उसे हमारे जो टाइम होता है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती है तो अब देखो अब यहां पर हमने प्रोस्पेक्टेस इस्यू किये ना तो अगले एक साल तक हमको प्रोस्पेक्टेस इस इंक्यूर्टिस इंक्लूड देरें इशुट फॉर सब्सक्रिप्शन और वही चीज लिखिए कि अगर हमको एक से जाधा इशू करना है तो हम से प्रोस्पेक्टर से एक बार इशू कर सकते हैं उसके बाद अपने शेयर जितने बार हम इशू करना चाहें कर लें और जो से प आँओ फ्रोस्पेक्टम वे रईस्ट्र वह से निखेए कि फिल इंडिकेट नौछ सब्सक्रियर चिंए उसकी लिए उसके लिए साथ-स नहीं कर सकते हैं मतलब कि यह पर एक साल हो रहा है इसके बीच में जितने वजी शेयर इसके बात करने तो हमको यहां पर दुबारा प्रोस्पेक्टे से इस्यू करने पढ़ेंगे थर्ड पॉइंट सेकेंग और सब्सक्राइब सब्सक्राइब सेख्यों डूरिइड पीरियूड ऑ वही बात लिखे कि जुरूत नहीं पड़ेंगी अब कंपनी फाइलिंगे सेल प्रोस्पेक्ट सेल वी रुकॉर्ड टू फाइल इंफॉरमेशन मेमोरेंडम मतलब आइएं बोलते हम इसे अब एक ऐसा मेमोरेंडम मतलब कि जहां पर जो भी चेंज हुआ है कंपनी के मैट्रियल फेक्ट के बारे म इस इस प्रोफर इस्यू किया था उससे सेंगें जो भी चेंजिस आये वह समय लिखेंगे और फिफ्ट पॉइंट वे इनफोमेशन मेमेरेंडम इस फाइल विज रिश्टर मतलब जितनी बार हम इनफोमेशन मेम इस्यू करेंगे उसको उमको रजिस्टर के साथ फाइल आना पड़ेगा और उसको एक तरी किसम दीम प्रोस्पेक्ट माल नेंगे तो गाइस यही कुछ था आपका तो गाइस अब देख लेते हैं मेरी सगेंस डिरेक्टर प्रमोटर्स एन एक्सपर्स जाइस अब थोड़ा वाइस की प्रॉब्लम हो तो मैनेज कर लेना बशे इस अब इसे समझ सकते हो कि हमारे को एक पेमेंट करनी पड़ेगी ठीक हमने उसके समें देखा था ना सेकंड पॉंट कंपनी के इसमें डेमेज इस वहां पर सिविल अगी है और जो क्रिमिनल लिएबिलिटी इसमें मतलब कि कुछ ऐसा हो गया कि बहुत बड़ा नुक्शान हो प्किन अब से को सिविल अब करके एक स्टेट्मेंट पर लिया है तो उसकेस में हमको सिविल लाइबिलिटी का जो है डैरेक्टर्स के उपर हम लगा सकते हैं लेकिन तो इस दो कितने डायरेक्टर वह उख सकते हैं तो यह चार पांस पर संस पर लगा सकते हैं या तो अधिकरी हो पंपनी का कॉन एड टीडाम का प्रोस्पेक्टर स्याथी इसू सब्सक्राइब करें दो कि जिसने बोला है कि हां मिजारी लेता हूं का इससे जो आपको पताा हुआ है Viel अँट, लोगते आपनिया है वीडियो में पता हुआ है और अपी स्विंड़ाय सुद्रें, और एफ न्यो उतर हुआ है जुए ईवल्ज नगी में अब पिन हुआ है तो ऐसा कर सकते हैं, ठीक है, देखो, and his name is in the prospector as a director of a company, and has agreed to become his director, मतलब कि director हो या बनने के लिए राजी हो, उसने authorize कर दिया हो, या किसी और परसी ने authorize कर दिया हो, या कोई expert हो, expert मतलब कि कोई CEO, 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 वो भी फस जाएगा इस case में, ठीक है, अगर मालनो कुछ misstatement होती है प्रोस्पेक्टरस में, और उससे problem हो जाती है, अब क्रिमिनल लिएपलिटी क्या होगी, अब इसमें पूरा लिखने की जूरत नहीं है, जितना मैं बोलू, उतना लिखना हो, इसको होगा जो याद नहीं करने है, जब तक कि मैं बोलू ना आपको, ठीक है, अब क्रिमिनल लिएपलिटी इन्वोल्स है, अब कि उसे जेल भी हो सकती है, और उसे फाइन भी लग सकत है, ठीक है, अब किसको होगा जो गिल्टी पाटी होगी, मतलब गिल्टी कौन, जो भी इसमें इंक्लूडेड होगा, so, अब इसमें याँ से पढ़ो, आप मतलब इसको बीच की चीज लिखने की जुरुत नहीं है, तो लो मैं आपके लिए फिर भी रिटिंग कर देता अब इसके लिए हमको करना क्या होगा, जो हमारी omission है, वो किस-केस में बच जाएंगे, मतलब भी जो गिल्टी हो रहे है, मतलब भी लॉस हुआ, वो किस-केस में बच जाएंगे, या तो जो इन्होंने इस स्टेटमें लिखी है प्रोस्पेक्टस में, वो हमारी क्या है, इ इमेट्येल है, या फिर रीजनेबल ग्राउंड है उनके पास, उनको बताने के लिए कि भाई, जो लिखा हुआ है, हमने इस सोच के, इस ऐसा सोचते हुए हमने लिखा था, और ये अपनी तरह से सही है, क्योंकि एक लाइन को इन कई तरीके से देख सकते हैं, तो कोई परस अपना परसेप्शन होता है, तो अपने अपना अलागता साज़की से सोच के और फरीद ले शेयर, उसके बाद लॉस हो गया, तो ऐसा नहीं हो सकता है, ठीक है, कंपनी वो बता सकते है, कि हमने ये सोच के लिखा था, और ये सही है, तो उसके इसमें हो हमारे डिरेक्टर से बच जाएंगे, अब नीचे उसके लिए फाइन लिखा हुआ है, कि सेक्शन 447 में क्या लिखा हुआ है, जो भी गिल्टी होगा ना, उसको इंपरिजमेंट होगी, साथ के साथ, 6 मंथ से लेके 10 ये तक की जेल होगी, मतलब कि वही जेल होगी, 6 महीने से लेके, 10 साल तक की, प्रणी के लिखा है, और फाइन कितना होगा, अब देखो, फाइन लिखा है, अमाउंट इंवॉल्व इंवॉविं इपा कि जितना भी अमाउंट फ्रॉॉड होगी, यह उतना भी प्रॉड किया है, या तो उतना या तो उससे 3 गुना, उसके बीच में कोई भी हमारा व्म तो उसकेस में क्या करा था कि जो जेल होगी ना कम से कम 3 साल की होगी उसकेस में यह नहीं कर सकते हैं कि 6 महीन या 1 साल की छोड़ जो कि आपरीज प्रोस्पेक्ट है यह फूर्थ का फिर्स पॉइंट आपरीज प्रोस्पेक्ट यह आप पड़के समझ जाओगे अभी मैं आपको नेक्स वीडियो में रेड हेरिंग प्रोस्पेक्ट करवा रिता हूँ ठीक है और जोगा इसमें आपको डाउट होना तो पूछ ले बसप्रोस्पेक्ट स beetje Ça रहे हमको तो ईसको को स्थ बचाने के लिए चारफ प्रोवीजन है उसके बद आरविछ आपको पढ़ना है और उसकी अपको ने कवर कर लिया तो इसकी के साथ आपको प्रोस्पेक्ट का छेप्टर खतम हो जाता है इसके बाद हम जलदी नया शफ disclose उम्मिद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना मत भूलना और गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो देखो ताकि अब हम कोई भी नहीं वीडियो जा लें तो आपको के पास नोटिफिकेशन आती रहें तो ग वेटे के लिए जैहिंट टेक क्यर गया है